है। खबर पाकिस्तान से है, जहां चीनी नागरिकों को फिर से हमले का सामना करना पड़ा है। खबर है कि कराची के कमर्शियल हब में दो चीनी नागरिकों को गोली मार दी गई है। उनमें से एक चीनी नागरिक बेहद गंभीर बताया जा रहा है। खबर है कि कराची शहर में एक फैक्ट्री में सिक्योरिटी गार्ड ने गर्मा-गर्म बहस के बाद दो चीनी नागरिकों को गोली मार दी।
लोग जानते ही हैं कि पाकिस्तान की जो दोस्ती है चाइना के साथ वो शहद से मीठी और पहाड़ों से ऊंची, दरियाओं से गहरी और न जाने कौन कौन सी है कि चाइना इस वक्त पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा अपसेट है। पाकिस्तान के साथ चाइना के ताल्लुकात जो हैं वो पहले जैसे नहीं रहे हैं।
चीन का जो कंसर्न है वो तो बिल्कुल जेन्युइन है, इसलिए कि उनके लोगों के ऊपर जिस रफ्तार के साथ अटैक हुए हैं और उनकी हलाकतें हुई हैं तो उनकी परेशानी समझ में आती है। लेकिन जैसा मैंने कहा, पाकिस्तान के और चाइना के जो ताल्लुकात हैं उसमें रखना नहीं आ सकता, उसमें रखना नहीं आ सकता किसी भी इस किस्म के प्रोपेगेंडे के ज़रिए
जो चाइनीज़ पे हमला हुआ है रिसेंटली थोड़ा दिन पहले, उस पे वो कहते हैं कि जनाब हम जो है ना वो ये ये ज़्यादती है, हम इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे।
पाकिस्तान के अंदर लगातार इस तरह की स्थिति बनती है जहां चीनी नागरिकों को आतंकी और आत्मघाती हमलों में निशाना बनाया जाता रहा है। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा में भी लगातार चीनी कंपनियों को आत्मघाती हमलों का सामना करना पड़ा।
है चाइना की जितनी इन्वेस्टमेंट इस वक्त पाकिस्तान में लग चुकी है, चाहे उसके लिए सी पैक तैयार हो या ना हो, जो कि हमारे यहाँ मेजोरिटी लोगों का ये ख्याल है पाकिस्तान में कि ये सी पैक प्रोजेक्ट कभी भी तैयार होता हुआ और कंप्लीट होता हुआ दिखाई नहीं देता।
से दोनों अक्सर क्या बल्कि majority of the world issues जो हैं उसके ऊपर एक सी राय रखते हैं। तो इसलिए वो कह, उनका कहना यह है कि हमारे लिए भी हैरानी की बात है कि ये खबर कैसे शाया हो गई।
की हैं, उनको कहा है कि भाई ऐसे नहीं चल सकता जैसे आप कर रहे हो। एक छः महीने के अंदर दो दो हमले हमारे ऊपर हो रहे हैं, ठीक है जी।
जय हिंद दोस्तों। दोस्तों कहते हैं ना, जब कोई बंदा सांप पालता है तो जरूरी नहीं है कि वो सांप दुश्मन को ही काटे, वो सांप खुद को भी काट सकता है। सेम पाकिस्तान के साथ हुआ। पाकिस्तान में मौलवी कल्चर, क्लासिको कल्चर, ये सब ए के सैंतालीस का कल्चर, गन कल्चर पाकिस्तान में खुद पाकिस्तानी गवर्नमेंट और आर्मी चीफ ने बढ़ावा दिया। अब मौलवी कल्चर का नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान की 90% यूथ रेडिकलाइज हो गई। मौलवियों ने तो इनको बहत्तर हूरों के चक्कर में डाल दिया। और मौलवी सिंपल बताते कि अगर बेटा बहत्तर हूर चाहिए तो ऐसा करो, कोई गैर इस्लामिक को ठोक दो या उसको कन्वर्ट कर दो, बहत्तर हूरें मिल जाएंगे। अब इसी चक्कर में चाइनीज के ऊपर हमला हुआ। पाकिस्तानी गार्ड ही था, सिक्योरिटी गार्ड था, पाकिस्तानी मुस्लिम था और रिलीजियसली मोटिवेटेड था। चाइनीज को देखा, बोला अरे ये तो गैर मुस्लिम है।
अगर इसको अगर मैंने ख़त्म कर दिया तो मेरी तो बहत्तर हूरें मिल जाएंगी मुझे। भाई ये मौलवी साहब ने बोला है, तो उस पाकिस्तानी मुस्लिम गार्ड ने चाइनीज़ पे गोली चला दी। अब जाहिर सी बात है, दोनों बहुत, दो चाइनीज़ बहुत बुरी तरीके से घायल आईसीयू में, पता नहीं बचे ना बचे। ठीक है, अभी एक हफ्ते पहले दो चाइनीज़ हो गए थे बहत्तर हूरों के पास, अब फिर दो चाइनीज़ बहत्तर हूरों की लाइन में लग गए। तो ये तो सिचुएशन है कि मुस्लिम और मदरसे और मौलवी के चक्कर में पड़ के कैसे रेडिकलाइज हो रही है पाकिस्तानी।
बात हम करेंगे इस वक्त चाइना की, और जैसे कि आप लोग जानते ही हैं कि पाकिस्तान की जो दोस्ती है चाइना के साथ वो शहद से मीठी और पहाड़ों से ऊंची, दरियाओं से गहरी और न जाने कौन कौन सी है। जो चूना हम चाइना को लगाते हैं शायद वो चूना अभी तक हमने किसी और को लगाया नहीं है या कोई अभी तक हमारी बातों में आया नहीं है। मगर ये ज़रूर है कि चाइना इस वक्त पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा अपसेट है। पाकिस्तान के साथ चाइना के ताल्लुकात जो हैं वो पहले जैसे नहीं रहे हैं। कई बार इस बात को हमने जिक्र किया है, लेकिन हमारी जो गवर्नमेंट है वो जी साफ इनकार करती है। उनका कहना ये है कि नहीं जी, चाइना के साथ पाकिस्तान के बहुत अच्छे टर्म्स हैं, जबकि दूसरी तरफ चाइना पाकिस्तान से काफ़ी नाराज़ है। उसका ये कहना है कि जिस तरह से चाइनीज़ वर्कर्स के ऊपर अटैक्स हो रहे हैं वो मज़ीद इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करेगा। लेकिन जाहिर है कि वो कर भी क्या सकता है। चाइना की जितनी इन्वेस्टमेंट इस वक्त पाकिस्तान में लग चुकी है, चाहे उसके लिए सी पैक तैयार हो या ना हो, जो कि हमारे यहाँ मेजोरिटी लोगों का ये ख्याल है पाकिस्तान में कि ये सी पैक प्रोजेक्ट कभी भी तैयार होता हुआ और कंप्लीट होता हुआ दिखाई नहीं देता। जी हाँ, मैंने यही कहा कि सी पैक का प्रोजेक्ट या सी पी ई सी जो है वो कभी भी जो है वो पाकिस्तान का ये प्रोजेक्ट चाइना के साथ जो मिलकर किया जा रहा है वो कहीं भी कंप्लीट होता हुआ दिखाई नहीं देता। उसके बजाय चाबहार पोर्ट जिसमें भारत, अफगानिस्तान और ईरान शामिल हैं, वो शायद आगे बढ़ जाए और हो सकता है कि चाइना भी किसी तरीके से उसका हिस्सा बन जाए, लेकिन सी पी ई सी जो है वो बनता हुआ दिखाई नहीं देता। और उसमें डेफिनेटली पाकिस्तान की अपनी ही गलती है, जिस तरह से जहाँ पर चाइनीज वर्कर्स पे अटैक किए जा रहे हैं, इंजीनियर्स पे अटैक किए जा रहे हैं, करप्शन जो है वो उस लेवल पे जा चुकी है जहां से के वापसी की कोई उम्मीद दिखाई नहीं देती। आसिम सलीम बाजवा जिनको के चेयरमैन लगाया गया था सीपीसी का, वो अपना पैसा खा पी के अपनी पिज्जा फ्रेंचाइज बनाकर नौ दो ग्यारह हो चुके हैं। उनको क्लीन चिट देने वाले कोई और नहीं, इमरान खान साहब ही थे। इमरान खान का ही ये फैसला था कि जी अब क्लीन चिट दे दी जाए और ऐसी कोई बात नहीं। वही इमरान खान है जो हर दो दिन के बाद अपनी स्टेटमेंट बदल लेते हैं। पहले उनका ये कहना था कि जी अमेरिका है जिसने उनकी गवर्नमेंट गिराई है, अमेरिका के खिलाफ उन्होंने नारे लगाए, अमेरिका के खिलाफ बहुत चीखे चिल्लाए, और फिर वही इमरान खान जो है उनका ये कहना है कि जी अमेरिका से कि जी मेरी हुकूमत बचाओ, मुझे जेल से बाहर निकालो। जी हाँ, ये हमेशा से होता आया है और हमें भी कोई ख़ास हैरत नहीं है कि इस वक्त जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है और जिस तरह से दो दो तरह के स्टेटमेंट्स हमेशा से गवर्नमेंट या फिर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स या पॉलिटिशियंस देते रहे हैं, सेम वही चीज़ इस वक्त भी हो रही है। शहबाज शरीफ साहब जो आजकल प्राइम मिनिस्टर है पाकिस्तान के, आ, उनका कहना ये है कि पाकिस्तान की फर्स्ट प्रायोरिटी जो है वो वो लोग हैं जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट ला रहे हैं। जी हाँ, इनका ख्याल है कि पाकिस्तान में वाकई में कोई इन्वेस्टमेंट आने लगी है और उसके बाद उस इन्वेस्टमेंट से पाकिस्तान की तकदीर बदल जाएगी, पाकिस्तान की इकोनॉमी ठीक हो जाएगी। तो शहबाज शरीफ साहब, जिस तरह से आपकी गवर्नमेंट काम कर रही है, जिस तरह से आपके लोग काम कर रहे हैं, आपके बड़े भाई, आपकी भतीजी, आपके समधी, आपके कज़न, आपके जो पूरा ख़ानदान जो आपने अपने पार्लियामेंट में जमा कर रखा है, आप लोग जिस तरह से काम कर रहे हैं, इस तरह से पाकिस्तान तरक्की कभी भी नहीं करेगा।
तो चीन का जो कंसर्न है वो तो बिल्कुल जेन्युइन है, इसलिए कि उनके लोगों के ऊपर जिस रफ्तार के साथ अटैक हुए हैं और उनकी हलाकतें हुई हैं तो उनकी परेशानी समझ में आती है। <coughs> सॉरी, लेकिन जैसा मैंने कहा, पाकिस्तान के और चाइना के जो ताल्लुकात हैं उसमें रखना नहीं आ सकता किसी भी इस किस्म के प्रोपोगंडे के ज़रिए जिस जिस तरह का किया जा रहा है। पाकिस्तान के वज़ारत ख़ारजा ने इसकी यानी वजाहत करना बहुत ज़रूरी समझा और उन्होंने कहा कि कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि चाइना के एम्बेसडर जो हैं उनको हमने समन किया हो और बुला के कोई एहतजाज किया हो।
हाँ जी।
वो अक्सर आते जाते रहते हैं क्योंकि पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात बहुत करीबी हैं और ख़ास तौर पर इंटरनेशनल रिलेशंस के हवाले से दोनों अक्सर क्या बल्कि majority of the world issues जो हैं उसके ऊपर एक सी राय रखते हैं। तो इसलिए वो कह, उनका कहना यह है कि हमारे लिए भी हैरानी की बात है कि ये खबर कैसे शाया हो गई। दूसरी तरफ वो ये कहते हैं कि जी इसमें कोई शुबा नहीं है कि जो अटैक्स हुए हैं चाइनीज़ के ऊपर उसकी पाकिस्तान को भी बहुत परेशानी जो है वो लाहक है। मैं मुख्तसरन अगर आपको बता दूं कि दो हज़ार सतारह से दो हज़ार चौबीस सात साल के बीच जो बड़े वाक़यात हुए हैं उनमें दो चीनी अगवा हुए थे क्वेटा में दो हज़ार सतारह में, दो हज़ार अठारह में एक चीनी हलाक हुआ था कराची में, दो हज़ार उन्नीस में दो चीनी ग्वादर में ज़ख्मी हुए, दो हज़ार बीस में नौ चीनी हलाक हुए कराची यूनिवर्सिटी में और दो हज़ार इक्कीस में बारह चीनी हलाक हुए दासू में, आपको याद होना चाहिए। दो हज़ार बाईस में तीन चीनी हलाक हुए कराची यूनिवर्सिटी में और दो हज़ार चौबीस में पाँच चीनी खुदकुश हमला में हलाक हुए और दो हज़ार चौबीस में ही ये अभी रिसेंट वाक़या है जो दो चाइनीज़ इंजीनियर जो हैं वो कराची एयरपोर्ट के बाहर जो खुदकुश हमला उनके ऊपर हुआ था। तो परेशानी वाली सूरत हाल तो है, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत ने हमेशा अपने काउंटर पार्ट हैं चाइनीज़ के, उनको हमेशा जो भी प्रोग्रेस होती है इस हवाले से इन्वेस्टिगेशन में जो कुछ भी हकाइक सामने आते हैं वो हमेशा उनको कॉन्फिडेंस में लेके शेयर करते हैं उनके साथ। तो जो एक तासुर देने की कोशिश की गई है कि शायद पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात जो हैं they are at the lowest ebb और कोई उन्हें उनके अंदर कोई रखना है।
बुखारी साहब, अब छः माह में दो मोहलिक हमले होना और चीनी सफ़ीर ने अपने वज़ीर आज़म की बात की कि वो भी बड़े कंसर्नड हैं चीनियों की सिक्योरिटी को लेके, तो बुखारी साहब, अब पाकिस्तान को ऐसे में क्या इकदाम करने चाहिए, कोई परमानेंट इकदाम करने चाहिए क्योंकि ये सिलसिला जो है ये चलता जा रहा है।
पहले तो मैंने आपसे अर्ज़ की और मेरे ख्याल से नाज़रीन को भी हम समझा पाए हैं कि इसके पीछे इंटरनेशनल एक्टर्स हैं।
जी जी
जो ये सारी दहशतगर्दी करवाते हैं, काम यहाँ के लोकल लोग ही आते हैं, जो उनके, मैं नाम लेना नहीं चाहता हूँ उनके, लेकिन फॉरेन फंडिंग है, फॉरेन प्लानिंग है, इंटरनेशनल एजेंसीज जो हैं वो इसमें मुलव्वस हैं।
जी। हम्म। हम्म।
पाकिस्तान की हुकूमत की पूरी कोशिश है ये कि हर तरह की प्रोटेक्शन जो है मुहैया की जाए चाइनीज़ वर्कर्स को, चाइनीज़ इंजीनियर्स को।
हाँ जी। हम्म।
अभी हाल ही में जो एस सी ओ की मीटिंग हुई थी उसमें पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने अपने काउंटर पार्ट हैं चाइनीज़, उनको बड़ी वजाहत के साथ एक तो इसकी बैकग्राउंड बताई, जो अब तक की प्रोग्रेस है वो बताई, और साथ ये यकीन दहानी कराई कि हम इनकी प्रोटेक्शन के लिए हर मुमकिन इकदाम करेंगे।
जी जी जी। जी।
तो मेरे।